आचार्य चानक्य के मुताबिक ऐसे लोग जीवन में खूब कमाते हैं धन समाज में होती है वावाही नमस्कार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्री जोई चानक्य नीती आचार्य चानक्य द्वारा रचितिक नीती ग्रंथ है जो प्रभावशाली होने के साथ साथ काफी लोग दिये भी है चानक्य नीती नीती प्रक्रंथों में से एक महत्वफूर्पून डंथ है माना जाता हैं कि यह कोई व्यक्ती अपने जीवन में चानक्य जीकी इन बातों का उतारता है उसे अपनाता है तो उसे सफलता प्राप्त करने से खोई नहीं रोग सकता देखे आचारे चानक्य के नुसार केवल धन्वान बनने के बारे में सोचते रहने से व्यक्ति धन्वान नहीं बनता बल्कि इसके लिए परिश्रम करना और संयम रखना बेहर जरीवी है इसलिए खूब परिश्रम करें और अच्छे परिणाम के लिए खूब पर संयम भी रखने इसे के साथ आचारे चानक्य कहते हैं कि जो व्यक्ति अपने दिल में दूसरों के उपकार करने की भाव न रखता है ऐसे व्यक्ति को कभी रहन की कमी रहती है और नाहीं उस व्यक्ति पर पर संकट आता है क्योंकि ऐसे पर उपकारी व्यक्ति पर देवी देवताओ की क्रिपाब बनी रहती है वही दूसरों पर उपकार करने वाला व्यक्ति सज्जन होता है ऐसे व्यक्ति को समाज में भी मानसमान की प्राप्ति होती है और उसके जीवन में सकरात्मक्ताब बनी रहती है जो उस व्यक्ति को किसी भी प्रकार के दुश्परिनामों से दूर रखती है चानक्की जी कहते हैं कि जो व्यक्ति मदुर्भाशी होता है उसे जल्दे सफलता प्राप्त होती है महें कटू वचन बोलने वाले लोग जीवन में हमेशा पीछे ही रह जाते हैं इसका कारण यह है कि आपके वचन और व्यवार द्वारा ही लोग आपके बारे में धार्णा बनाते हैं इससे जीवन में सफलता प्राप्ति के लिए व्यक्ति का मदुर्भाशी होना बेहत ज़रूरी है पिलाल के लिए इतना ही ऐसी और जनकारियों के लिए आप देखते हो यह नग्स पीछे लिए तक तक के लिए